हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आज के इस लेक्चर में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम नए चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, जो chapter6 है, इसका नाम है आपका tissue. तो दोस्तों, जैसा कि हम पिछले लेक्चर में सेल्स के बारे में बहुत ज़्यादा कुछ पढ़ चुके हैं, तो आज हम इस tissue के बारे में पढ़ेंगे कि tissue क्या होते हैं। तो tissue को समझने के लिए दोस्तों आपको ये समझना होगा, जैसा कि आपने देखा होगा कि प्लांट और एनिमल्स दोनों में बहुत सारे अंतर पाए जाते हैं। जैसे कि प्लांट मूव नहीं करता है, प्लांट कभी चलते नहीं है, प्लांट अपना फूड खुद से बनाते हैं। एनिमल्स कहीं भी एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, उनको फूड्स प्रिपेयर करते हैं और खुद से खा लेते हैं। तो इस प्रकार से विभिन्न प्रकार के फंक्शन हैं जो किसी भी प्लांट या एनिमल सेल, सेल में होते हैं। जैसा कि बल्कि आप देखोगे, जैसे कि अमीबा है। अमीबा क्या है? अमीबा आप जानते हो यूनिसेलुलर है। तो इस यूनिसेलुलर में यानी एक सिंगल सेल होती है, वही सारे फंक्शन कर लेती है। उसमें रेस्पिरेशन भी हो जाएगा आपका, यानी कि अमीबा है वो खुद से क्या कर लेगा, अपना ही रेस्पिरेशन ले लेगा, ऑक्सीजन लेनी है निकालनी है, या वेस्ट का डिस्पोजल सेल्फ ही कर लेगा। यानी कि अकेली अकेली सिंगल सेल है और जो है कि इतने फंक्शन कर, कर ले रही है। लेकिन आप, आपका यदि जैसे कि ह्यूमन है या प्लांट है, ये कैसा है? ये मल्टी सेलुलर है। मल्टी सेलुलर है यानी कि इसमें हजारों मिलियंस ऑफ सेल्स प्रेजेंट हैं हमारी बॉडी में, प्लांट की बॉडी में मिलियंस ऑफ सेल प्रेजेंट हैं। तो इसमें क्या है, तो इस मिलियंस ऑफ सेल की क्या ज़रूरत है? तो यहाँ पे क्या है, जो कि प्लांट है या एनिमल्स है, इनमें, इनमें मुख्य रूप से, क्योंकि यहाँ पे क्या है, उसको यूनिसेलुलर में सिर्फ एक ही काम करना था कि रेस्पिरेशन करना है या वेस्ट का डिस्पोजल करना है। लेकिन हमारी बॉडी में विभिन्न प्रकार के मल्टी फंक्शन है, देयर आर मल्टी फंक्शन, यानी कि हमको कभी फूड को प्रिपेयर करना है, हमें टहलना भी है, जाना भी है, जैसे प्लांट में नीचे से वाटर ऊपर तक जाना है, सनलाइट लेनी है, फोटोसिंथेसिस करना है, तो वो प्लांट के अंदर बहुत सारे फंक्शन होते हैं। इसी प्रकार से एनिमल के अंदर भी फंक्शन बहुत सारे होते हैं। तो इन सब फंक्शन को करने के लिए हमको, हमको किसकी ज़रूरत पड़ी? वी नीड्स tissue, हमको tissue की आवश्यकता महसूस हुई। तो दोस्तों ये अब, अब यहाँ पे आप समझने की कोशिश करिए tissue क्या है। तो tissue आर, tissue हैं, tissue ये, ये हैं ग्रुप ऑफ सेल्स, इसको हम ग्रुप ऑफ सेल्स कह सकते हैं। Group of cells to perform a particular function. तो ये क्या है, जैसे कि किसी भी प्लांट या एनिमल में विभिन्न प्रकार के हमको फंक्शन करने थे, तो क्या हुआ, अकेली सेल कोई भी काम नहीं कर पाती, तो बहुत सारी सेल इकट्ठी हुई, एक साथ मिली किसी भी पार्टिकुलर काम को करने के लिए। किसी भी काम को करने के लिए बहुत सारी सेल जो है कि एक साथ इकट्ठा हो गई। इसी के ग्रुप, इसी ग्रुप ऑफ सेल को हम tissue कहते हैं। जैसे कोई tissue है तुम्हारा जो है कि दो बोन्स को कनेक्ट करेगा, कोई tissue होगा प्लांट के अंदर उसकी ग्रोथ को बढ़ाएगा, कोई tissue होगा उसके लिए वाटर की सप्लाई करेगा। तो इस प्रकार से ग्रुप ऑफ सेल्स हैं, कई सारी सेल ने मिलकर के tissue की रचना की, जिससे कोई भी एक काम को वो बड़ी आसानी से कर सकें। दोस्तों आपको यहाँ पर समझ में आया होगा कि tissue क्या होते हैं। तो आज के फिर इसमें इससे आगे हम बढ़ते हैं। tissue को मोस्टली जैसा कि हमको पता है एनिमल और प्लांट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे plant tissue के बारे में पढ़ते हैं। तो plant tissue, तो plant tissue में प्लांट के tissue को हमने दो पार्ट में बांटा हुआ है। एक आपके हो गए मेरिस्टेमेटिक tissue नंबर वन, और नंबर दो पे आते हैं आपके permanent tissue. तो सबसे पहले हम मेरिस्टेमेटिक tissue, मेरिस्ट, मेरिस्टेमेटिक tissue के बारे में पढ़ेंगे। तो मेरिस्टेमेटिक tissue क्या होते हैं, ये वो tissue होते हैं, मेरिस्टेमेटिक के बारे में बताएँ तो जो प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। यानी जैसा कि आपने देखा होगा प्लांट हमेशा पूरी लाइफ, पूरी लाइफ के लिए ग्रोथ करता रहता है। तो द tissue विच जो कि हेल्प करते हैं, which helps in the growth of plant, जो उसकी प्लांट के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं, या कह सकते हो responsible for growth of plant, यानी जो tissue प्लांट की ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल हों वो हमारी मेरिस्टेमेटिक tissue होते हैं। इसमें भी दोस्तों मेरिस्टेमेटिक tissue में भी तीन प्रकार के हैं इसमें, इसका आप जैसा कि डायग्राम में देख सकते हो। सबसे पहला ए नंबर पे होगा आपका एपिकल। तो एपिकल tissue क्या होता है? एपिकल tissue जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, ये सबसे जैसे कोई आपकी टहनी है किसी प्लांट की, तो सबसे जो टॉप मोस्ट पार्ट होता है उसका सबसे टॉप पर जो सबसे पहले ग्रो करता है, बढ़ता है, वो वहाँ पे आपका एपिकल tissue पाया जाता है। यहाँ पर जैसा कि आपने देखा होगा छोटी छोटी टहनियाँ होती हैं ना पेड़ पे, तो जो ग्रो करती हैं वहाँ पर नई नई पत्तियाँ निकलती हैं, नई नई पत्तियाँ निकलती हैं, उसी जगह पे आपको आपका एपिकल tissue होता है। और दूसरा होता है आपका इंटर कैलरी।
तो इंटरकैलरी tissue में क्या है, जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, ये उस जगह पर होता है जहाँ से नई टहनी निकलती हो। जैसा कि जैसा कि डायग्राम में क्लियर दिखा हुआ है, यहाँ पे मैं आपको बना के दिखा दूँ। जैसे कि यहाँ पे ये है, ऐसे है, तो यहाँ पे कोई नई टहनी निकल रही है आपकी, नई ब्रांच निकलेगी, तो इस जगह पे नई ब्रांच की रेस्पॉन्सिबल के लिए यहाँ पे होगा आपका इंटरकैलरी tissue होगा, और यहाँ टॉप पर यहाँ पे इस फ्रंट पे आपका एपिकल tissue होगा, यहाँ से नई ग्रोथ होगी। तो आपका इसमें से फिर तीसरा है आपका, यहाँ पे है आपका लेटरल tissue. तो लेटरल tissue में क्या है, लेटरल tissue क्या है, ये आपकी जो गर्थ है यानी कि इसकी चौड़ाई है, जैसे कि प्लांट की कोई स्टेम है, उसका तना है, उसको चौड़ा करना है इसको, यानी तना नीचे देखा होगा प्लांट बड़ा होता है तो उसका तना बड़ा होता चला जाता है, तो उसके लिए रेस्पॉन्सिबल जो tissue होता है वो लेटरल tissue होता है। इसी की जो सेल्स होती हैं वो धीरे धीरे बढ़ती रहती हैं और प्लांट बड़ा होता चला जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपका ये ग्रोथ के लिए जो रेस्पॉन्सिबल था वो मेरिस्टेमेटिक tissue हो गए। अब यहाँ पे दूसरे जो tissue आते हैं वो आपके आ गए, यहाँ पे सेकंड नंबर पर आ गए आपके मेरिस्टेमेटिक tissue हमका ये आपका हो गया। अब दूसरा बचा आपका permanent tissue. अब हम आपको प्लांट के permanent tissue के बारे में बताएंगे। जैसा कि ऊपर आपने देखा होगा कि जैसे कि ये आपका एपिकल tissue है, ग्रोथ कर रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है आगे, तो यहाँ पे आप क्या देख सकते हो कि जब ये ग्रोथ करता है तो नई सेल्स बनाता है, तो इनके बाद में इन सेल्स का क्या होता है, तो ये जो सेल्स हैं धीरे धीरे क्या होता है, ये इनका जब ये सेल्स, यही ऊपर वाली सेल्स ही इनकी सेल्स हैं जो मेरिस्टेमेटिक tissue की सेल्स हैं, धीरे धीरे जब ये फिक्स शेप एंड फिक्स इनका क्या हो जाए, फिक्स शेप हो जाए, साइज हो जाए एंड परमानेंट इनका क्या हो जाए, फंक्शन हो जाए। ये शायद मुझे लग रहा है आपको समझ में नहीं आया होगा, जैसे कि सम, और मैं आपको अभी समझाता हूँ। जैसे क्या है, जैसे कि ये ये नई सेल्स थी, नई आपकी ब्रांच बनी, तो नई ब्रांच बनने के बाद उसकी जो सेल्स हैं पहले वो ग्रोथ कर रही थी, ग्रोथ के बाद उनका क्या है, वो अपनी फिक्स लोकेशन में फिक्स हो जाएंगी, उनका शेप फिक्स हो जाएगा और उनका जो कार्य है, उनका फंक्शन है, वो भी जब उनका फिक्स हो जाता है तो उसी को हम परमानेंट सेल बोलते हैं और वो permanent tissue होती हैं। तो इसमें तो ये permanent tissue हो गए। इसमें भी permanent tissue को हमने दो पार्ट में बांटा है। Permanent tissue को हमने दो पार्ट में बांटा है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला permanent tissue है उन्हें बोलते हैं सिंपल permanent tissue, और दूसरी नंबर पे आते हैं वो आते हैं complex permanent tissue. समझ गए? तो यहाँ पे सिंपल permanent tissue में आपके आपको तीन प्रकार के tissue पढ़ने हैं।
इसको फिर इसकी तीन ब्रांच पढ़नी है आपको। इसमें जो सबसे पहला होगा आपका parenchyma है, दूसरा आपका क्लोरेनकाइमा है, collenchyma है, तीसरा आपका sclerenchyma है। तो ये तीन है permanent tissue, simple permanent tissue. तो इसको मैं लिखता हूँ यहाँ पे S P T, simple permanent tissue. तो यहाँ पे सबसे पहले सिंपल permanent tissue में नंबर ए पर पढ़िए आप पेरन, parenchyma. तो parenchyma क्या होता है, जैसे कि, जैसे कि आपका कोई भी प्लांट है, जो सब प्लांट है, प्लांट की जैसा कि आप तना देखा होगा, तना के ऊपर जैसे कि छाल लगी रहती है, तो उसके जस्ट अंदर ही जो सबसे पहले जो tissue होते हैं वो parenchyma tissue होते हैं। ये इनके बीच में जो इसकी सेल्स होती हैं, इसमें इसका, इसकी जो सेल्स होती हैं, सेल्स के बीच में इंटरसेलुलर स्पेस ज़्यादा रहता है। इंटरसेलुलर स्पेस में क्या होगा, मोर होगा। इंटरसेलुलर स्पेस का क्या मतलब है, जैसे कि आपकी दो सेल्स हैं, आप जैसा जैसे एक ये सेल्स है, यहाँ पे फिर आपकी दूसरी सेल्स है, यहाँ आपकी तीसरी सेल्स है, तो इनके बीच में यहाँ पे यानी कि इन सेल्स के बीच में डिफरेंट डिफरेंट जो सेल्स हैं उनके बीच में जो गैप होता है उसी को हम इंटरसेलुलर यानी कि दो सेल के बीच के गैप को ही हम इंटरसेलुलर स्पेस बोलते हैं। और parenchyma में ये इंटरसेलुलर स्पेस बहुत ज़्यादा रहता है। और इसकी सेल भी आप ध्यान रखिएगा लिविंग सेल हैं, लिविंग मतलब जिंदा सेल होती है, डेड सेल नहीं होती हैं। ये आपका parenchyma हो गया। और इसका एक और काम रहता है, ये फूड को स्टोरेज करने के लिए भी, स्टोरेज ऑफ फूड भी इसी सेल के अंदर, इसी tissue के अंदर आपका होता है। तो आपको parenchyma के बारे में समझ में आ गया होगा। अब चलो यहाँ पे चलते हैं। अब दोस्तों दूसरा बी, दूसरा बी नंबर पे कौन सा आपका parenchyma के बारे में मैंने पीछे आपको बताया था। यहाँ पे आपका है collenchyma. तो collenchyma क्या करता है, इसमें जो है कि इंटरसेलुलर स्पेस लेस होता है, लेकिन इसका मेन इसका काम क्या होता है, इट प्रोवाइड, ये क्या करता है, ये प्लांट को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कराता है। फ्लेक-, फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि जैसा कि आपने देखा होगा प्लांट्स की ब्रांच हैं वो मुड़ जाती हैं, आपने बेल देखी होंगी, बेल देखी कहीं किसी प्रकार की बेल देख लो तो बेल को आप किधर भी मोड़ दो लेकिन वो टूटती नहीं है। तो collenchyma का जो मुख्य कार्य है वो फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कराना होता है आपके प्लांट को। तो यहाँ आपके, यहाँ आपको ये समझ में आ गया होगा parenchyma का क्या मेनली फंक्शन है। तो इसके अलावा भी हमको parenchyma का, आ, कॉलन का, collenchyma का ये फंक्शन है। और इसके अलावा हमको ये भी देखना है कि collenchyma की सेल्स भी लिविंग सेल होती हैं, यानी कि ये भी आपकी लिविंग सेल हैं, इसमें कोई भी आपको डेड सेल यहाँ पे नहीं मिलेगी।
और जो नंबर तीन, और इसके अलावा क्या है collenchyma के अलावा, अब नंबर तीन पे जो आता है, सी पे आता है आपका, यहाँ पे इसको मैं यहाँ बता देता हूँ, सी पे आता है आपका स्लेरन क्लेरन कायमा। तो क्लेरन कायमा क्या होता है, इसके जो सेल्स के बीच में, इसमें कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता है, यानी कि इसकी सेल के बीच में कोई भी स्पेस नहीं होता है। तो इसका क्या मतलब है, जब इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होगा तो इसका सीधा सा मतलब है ये बहुत हार्ड होगा, हार्ड होगा और स्ट्रिक्ट होगा ये, यानी कि इसकी जो है कि जैसा कि आपने देखा होगा प्लांट का जो तना है इसी से बना होगा, आपने देखा होगा हस्क होती कोकोनट की, देखिए coconut, husk of coconut, coconut की जो हस्क होती है, ऊपर की जो परत होती है वो इसी से बनी हुई होती है। सीड्स हैं, सीड्स कितने मजबूत होते हैं वो भी इस स्क्लेरेन्काइमा के बने हुए होते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि किस प्रकार से ये तीन प्रकार के tissue हो गए और इनके सभी सभी अलग होते हैं। और इसकी, इसका ये भी देखिए, ये एक डेड tissue, डेड सेल होती है इसकी, क्योंकि ये सेल मर जाती हैं तब ये जो है कि हार्ड हो जाती हैं। तो यहाँ पे आपको तीनों को ध्यान रखना है, parenchyma के बारे में, collenchyma के बारे में और sclerenchyma के बारे में। तो धन्यवाद दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको इतना ही बताऊंगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इसके अलावा थोड़ा और एक्सप्लेन करूंगा, जो कुछ भी होगा बचा होगा उसको और एक्सप्लेन कर देंगे। यदि आपको कोई भी डाउट आ रहा है तो आप इसको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी आप कुछ भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। तो यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा।